दोस्तों, अगर आप भी जसप्रीत बुमराह और विराट कोहली को महान खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, जसप्रीत बुमराह की खौफनाक गेंदबाजी के बाद आया रोहित शर्मा और विराट कोहली का तूफान। जी हां दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच दूसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है। इसके तीसरे दिन बारिश के बाद जसप्रीत बुमराह ने खौफनाक गेंदबाजी कर विरोधी टीम को परेशान किया, तो वहीं बल्लेबाजी करते हुए रोहित शर्मा और विराट कोहली ने मैदान पर ऐसा कहर बरसाया जिसके सामने बांग्लादेशी टीम चारों खाने चित हो गई। तो आखिर कैसे जसप्रीत बुमराह के बाद रोहित शर्मा और विराट कोहली ने तूफानी प्रदर्शन कर बांग्लादेश को बैकफुट पर धकेल दिया, ये तो आपको बताएंगे ही, साथ ही साथ में इस मैच की रोंगटे खड़े कर देने वाली हाईलाइट का वीडियो भी हम आपको दिखाने वाले हैं, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखेगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, विराट कोहली और ऋषभ पंत में से कौन है भारत का सबसे खतरनाक बल्लेबाज? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और बांग्लादेश के बीच दूसरा टेस्ट मैच कानपुर के मैदान पर खेला जा रहा है, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी करने के लिए बांग्लादेश की टीम को आमंत्रित किया। इस बीच बांग्लादेश की टीम ने पहले दिन 35 ओवर के अंदर 107 रन 3 विकेट के नुकसान पर बना दिए और बारिश के चलते मैच आगे नहीं हो सका और पहले दिन का खेल जल्दी समाप्त हो गया। हालांकि दूसरे दिन बारिश के चलते एक भी गेंद नहीं फेंकी गई और दूसरे दिन का खेल भी रद्द कर दिया गया। ऐसे में जब तीसरे दिन का खेल शुरू हुआ तो बांग्लादेश की टीम की तरफ मुशफिकुर रहीम 13 गेंद पर एक चौके की मदद से 6 रन बनाकर नाबाद खड़े रहे, तो वहीं दूसरी तरफ मोमिनुल हक भी 81 गेंद पर 7 चौके की मदद से 40 रन बनाकर नाबाद खड़े थे। इस बीच बांग्लादेश की तरफ से शादमान इस्लाम 24 और जाकिर हसन 0 रन के स्कोर पर आकाशदीप का शिकार हुए, तो वहीं कप्तान नजमुल संतो भी ravichandranashwin का शिकार 31 रन के स्कोर पर हो गए। ऐसे में जब तीसरे दिन का खेल शुरू हुआ तो इन दोनों की ही बल्लेबाजों ने पहले ओवर में गेंदबाजी करने आए जसप्रीत बुमराह के सामने एक एक रन लेकर अपना खाता खोला, तो दूसरी तरफ से mohammedsiraj के सामने मोमिनुल हक ने 2 चौके लगाते हुए अपना अर्धशतक पूरा किया। लेकिन इस बीच mohammedsiraj ने दिन के खेल के चौथे ओवर यानी कि 39 ओवर में बांग्लादेश टीम को बड़ा झटका दे दिया। इस बीच उन्होंने मोमिनुल हक को 51 रन के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए लिटन दास आए, जिन्होंने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी करने का प्रयास किया। लेकिन इस बीच 40 ओवर में जसप्रीत बुमराह ने लगातार 2 गेंद पर 2 विकेट लेते हुए बांग्लादेश की टीम को बैकफुट में डाल दिया। इस बीच उन्होंने मुशफिकुर रहीम को 8 रन के स्कोर पर विकेटकीपर के हाथों कैच आउट कराया और दूसरा बड़ा झटका जल्द दे दिया। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए साकिब अल हसन आए, जो 42 ओवर में जसप्रीत बुमराह के सामने अंदर आती हुई गेंद पर 5 रन के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने मेहंदी हसन आए, जो पहले ही गेंद पर गोल्डन तक के रूप में क्लीन बोल्ड इसी ओवर में हो गए और जिसके बाद अब बल्लेबाजी करने के लिए हसन महमूद आए, जो अगले ओवर में akashdeep के सामने बिना खाता खोले विकेटकीपर के हाथों कैच आउट हो गए। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए ताइजुल इस्लाम आए, जो ravichandranashwin के सामने 40 ओवर में 2 रन के स्कोर पर क्लीन बोल्ड हो गए और अब अंत में बल्लेबाजी करने के लिए खालिल अहमद आए, जो कि 45 ओवर में बिना खाता खोले रविंद्र जडेजा के सामने क्लीन बोल्ड हो गए। तो वहीं दूसरी तरफ से लिटन दास 15 रन के स्कोर पर नाबाद रहे और इसी के साथ भारतीय टीम ने बांग्लादेश को 45 ओवर में 150 रन पर ऑल आउट कर दिया और तीसरे दिन बाद 43 रन जोड़ने दिए। हालांकि जब भारतीय टीम बल्लेबाजी करने के लिए आई तो भारतीय टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल की सलामी जोड़ी मैदान पर उतरी। इस बीच दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर काफी बेहतर अंदाज में बल्लेबाजी करने का प्रयास किया, लेकिन इस बीच हसन महमूद ने तीसरे ओवर में ही भारतीय टीम को पहला झटका दे दिया, जहां पर अब उन्होंने यशस्वी जायसवाल को तीन रन के स्कोर पर विकेटकीपर के हाथों कैच आउट कराया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए शुभमन गिल आए, जिन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करने का प्रयास किया, लेकिन पांच ओवर में हसन महमूद ने शुभमन गिल को आठ रन पर एलबीडब्ल्यू कर दिया। ऐसे में भारतीय टीम को पंद्रह रन के स्कोर पर दो झटके लग गए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने विराट कोहली आए और उन्होंने रोहित शर्मा के साथ मिलकर टीम को संभाल लिया। एक तरफ जहां भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा काफी ज्यादा तूफानी बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे, इस दौरान रोहित शर्मा तो अपने अर्धशतक के बेहद करीब पहुंच चुके थे, तो दूसरी तरफ से विराट कोहली ने कवर ड्राइव के जरिए अपना खाता खोला। इस दौरान रोहित शर्मा ने लंच से पहले अंतिम ओवर यानी कि सत्रह ओवर के अंदर चौका लगाते हुए अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। हालांकि पहले सत्र में पिचासी रन दो विकेट के नुकसान पर भारत ने बना दिए, लेकिन जब दूसरे सत्र का खेल शुरू हुआ तो भारतीय टीम की तरफ से विराट कोहली ने बेहतरीन बल्लेबाजी रोहित शर्मा के साथ की, जहां पर विराट कोहली ने तीस ओवर में अपना अर्धशतक लगाते हुए पूरा किया। तो वहीं दूसरी तरफ से रोहित शर्मा लगाने के बाद अपना शतक के बेहद करीब पहुंच रहे थे, जहां पर उन्होंने चौंतीस ओवर के अंदर बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए हसन महमूद के सामने अपना पसंदीदा पुल शॉट के जरिए छक्का लगाते हुए अपना शतक पूरा कर लिया और इसके तुरंत बाद छत्तीस ओवर में हसन महमूद ने ही रोहित शर्मा को एक सौ तीन रन के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू आउट करते हुए पवेलियन का रास्ता दिखा दिया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए केएल राहुल आए, लेकिन उन्होंने भी कुछ खास कमाल नहीं किया और यहां भी पैंतालीस ओवर में मात्र पंद्रह रन बनाने के बाद ताइजुल इस्लाम के सामने विकेटकीपर के हाथों कैच आउट होकर पवेलियन को लौट गए और इसी के साथ दूसरे सत्र का खेल भी समाप्त हो गया, जहां पर सैंतालीस ओवर में भारतीय टीम ने एक सौ नब्बे रन चार विकेट के नुकसान पर बना दिया। ऐसे में जब अंतिम सत्र का खेल शुरू हुआ तो विराट कोहली ने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए पचास ओवर के अंदर छक्का लगाते हुए अपना शतक पूरा किया। तो दूसरी तरफ से ऋषभ पंत भी बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे थे, जो अपना पैंसठवां ओवर में अर्धशतक लगाने के बाद अंत तक विराट कोहली के साथ नाबाद रहे। इस बीच विराट कोहली ने एक सौ पैंतालीस रन और ऋषभ पंत ने पचहत्तर रन का योगदान दिया, जिसके चलते भारतीय टीम ने सतहत्तर ओवर में तीन सौ पैंतालीस रन चार विकेट के नुकसान पर बना दिए और बांग्लादेश की टीम के खिलाफ तीसरे दिन मजबूती हासिल की। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारतीय टीम बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे मैच में जीत दर्ज कर सकती है या नहीं? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।